गाइस जब भी मैं thor 5 के बारे में सोचता हूँ तो मेरे दिमाग में एक नहीं बल्कि पाँच टाइप की नई प्लॉट स्टोरी आती है जो कि थॉर की कहानी में लिखी जा सकती है और उनमें से कोई एक marvel डेफिनेटली उठाने वाला है।
फ़िलहाल
दोस्तों आप लोग तो जानते हैं कि अभी marvel स्टूडियोज़ का मूड कैसा है, वो बहुत सारे प्रोजेक्ट को कैंसिल करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन हम लोग बात करें thor 5 की तो अभी तो उसे ग्रीन सिग्नल मिला हुआ है, यानी कि उस पर कैंसिलेशन की कोई आँच नहीं आई है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम तब आएगी जब thor 5 को सही टाइम पे सही डायरेक्टर्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि स्टोरी तो है marvel के पास, लेकिन अगर डायरेक्टर ही नहीं मिलेंगे तो कैसे पॉसिबिलिटी होगी। क्योंकि बात करें थॉर 3 और थॉर 4 के डायरेक्टर की, जो कि है टाइका वाइटिटी, अब यहाँ पे उनको नहीं लिया जाएगा thor 5 के लिए। भले वो ये प्रॉमिस कर दे कि thor 5 के पास उनकी ज़बरदस्त कहानी है, बहुत औसम होने वाली है, क्योंकि पहले से तय हो गया है कि इस बार जो थॉर का रोल है वो काफ़ी ज़्यादा सीरियस होने वाला है। लेकिन सीरियसनेस के चक्कर में हम लोग इसे थॉर द डार्क वर्ल्ड जैसे भी नहीं कर सकते, नहीं तो गाइज ये मूवी बोरिंग हो जाएगी। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे प्लॉट्स की और कुछ ऐसे कैरेक्टर्स की केमियो की जो कि thor 5 में देखने को मिल सकते हैं करंट अपडेट के अकॉर्डिंग। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप लोग तो जानते हैं हर दिन हर वक्त नए अपडेट आते रहते हैं, तो आज thor 5 पे आया है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं उस कैरेक्टर की जो कि शायद एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर से मिसिंग है अभी तक नहीं दिखाई दिया।
और
बहुत लोग को उम्मीद थी कि भाई ये बंदा तो डेफिनेटली थॉर 4 में हम लोग को देखने को मिलेगा, लेकिन उसका जिक्र भी नहीं हुआ। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बेटा रे बिल की। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग जानते हैं ये एक ऐसा कैरेक्टर है जिसका हिंट हम लोग को थॉर रैग्नारोक में देखने को मिला था जब सकार प्लेनेट पे चैंपियंस का मैच चल रहा था।
उसके बाद
बहुत से लोगों को ये लगा कि डेफिनेटली इन्फिनिटी वॉर या एंड गेम में वो तो हम लोग को देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे थैनोस अगर सबको ख़त्म कर रहा है तो ऐसा भी हो सकता है उसने बेटा रे बिल का भी प्लैनेट डिस्ट्रॉय किया होगा, और इसी वजह से दोस्तों वो थैनोस से बदला लेने के लिए एवेंजर्स को ज्वाइन कर लेगा और एक मोमेंट पे थॉर का हैमर भी उठा लेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी वर्दी है। लेकिन नहीं, बेटा रे बिल को तो आना नहीं था। लेकिन अब पॉसिबिलिटी बनती है कि थॉर के साथ बेटा रे बिल आएगा, वो भी हरक्यूलिस का सामना करने नहीं बल्कि एक ऐसे villain का सामना करने कि थॉर क्या बल्कि Odin पे भी बहुत भारी हो गया था।
जो
मैं बात कर रहा हूँ मैंगॉग की। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो कैरेक्टर है ये पता नहीं क्यों इतने समय से छुपाया गया है, लेकिन इसकी कहानी के बारे में पढ़ेंगे तो इसे मारना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। चाहे थॉर हो चाहे Odin हो, वो लोग टैग टीम चैंपियन बना के भी इसे हराने की कोशिश करेंगे तब भी बहुत मुश्किल हो जाता है। और मैं इसे गॉड द गॉड बुचर से भी ज़्यादा खतरनाक मानता हूँ। अब इसकी अगर हम लोग कहानी पर ध्यान देंगे तो Odin ने एक बार एक एलियन रेस को ख़त्म कर दिया था। अब इसका रीज़न चाहे जो भी हो कॉमिक्स में दिखाया गया हो, उस एलियन रेस के गुस्से, फियर और पेन से ये क्रिएचर पैदा हुआ था और काफ़ी सालों तक Odin की कैद में रहा था। लेकिन जब ये आज़ाद हो जाता है तो उसका जो मेन चीज़ ही है वो बाकी लोगों का पेन फियर है, यानी कि जब तक लोगों के अंदर पेन और फियर रहेगा ये ताकतवर होता रहेगा, जिसकी वजह से इसे बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है।
बहुत
और यही एक कैरेक्टर जो है वो thor 5 को और इंटरेस्टिंग बना सकता है। चलिए एक बात के लिए मान लेते हैं कि अगर हम लोग इस कैरेक्टर को हटा भी दें तो थॉर के अभी कई दुश्मन बन गए हैं। एग्जाम्पल के रूप में ज़ीउस, जो कि थॉर को हराना चाहते हैं, क्योंकि थॉर ने एक तरीके से गॉड्स का मजाक बना के रख दिया है और वो हरक्यूलिस को भेजेंगे थॉर को सबक सिखाने के लिए। दूसरे पॉइंट की बात करें, अगर नेक्रासॉर्ड ब्रेक हो गई है तो गॉड ऑफ सिम्बियोट नल थॉर के पीछे पड़ सकता है, लेकिन यार टेक्निकली ऐसा पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि सोनी इस चीज़ को अलाउ नहीं करने वाला, चाहे जो भी हो जाए। सोनी नल को हर हालत में बचा के रखने वाला है, क्योंकि भाई उसे तो अपना वेनमवर्स और स्पाइडरवर्स बनाना है। तो नल को तो अभी हम लोग भूल जाते हैं, वो गलती से भी हम लोग को thor 5 में नहीं दिखाई देगा। हालांकि सीक्रेट वॉर्स की बात अलग है, और अगर हम लोग कॉमिक्स पढ़ेंगे तो थॉर और नल में काफ़ी भयंकर लड़ाई होती थी, लेकिन फ़िलहाल ये चीज़ शायद हम लोग को लाइव एक्शन में देखने को भी ना मिले। तो बचा कुछ चीज़ है वो है मैंगॉग। अब हम लोग एग्जांपल लेते हैं कि आखिरकार ये बच कैसे गया। तो यहाँ पे Odin का जो वॉल्ट है वो एक तरीके की भूल भुलैया है, जहाँ पे काफ़ी चीज़ें रखी हुई थी। हम लोग को वहाँ पे नकली इन्फिनिटी गॉन्टलेट मिला, इटर्नल फ्लेम मिली, बहुत कुछ मिला था। लेकिन यहाँ पे उसकी खुफिया कैद थी जो एसगार्ड के साथ ही ख़त्म हो गई और वो क्रिएचर आज़ाद हो गया। अब सबसे इम्पोर्टेंट सवाल ये आता है कि अगर वो आज़ाद हो गया तो इतने समय तक वो थॉर पे अटैक करने क्यों नहीं आया? क्योंकि जब एसगार्ड तबाह हुआ था तो हम लोग ने देखे एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर के इवेंट्स, उसके बाद एंड गेम आई जो कि पाँच साल बाद आई थी। लेकिन इन सब के बीच में थॉर फोर भी आ गई या फिर क्या इसके बाद, तो यहाँ पे मैंगॉग थॉर पे अटैक करने क्यों नहीं आया? तो इसका एक सिंपल सा जवाब दोस्तों हो सकता है, यहाँ पे जब एसगार्ड से मैंगॉग उस कैद से आज़ाद हुआ था तो गाइज वो बहुत ज़्यादा वीक था, जिसकी वजह से दोस्तों वो अपने अंदर एनर्जी इकट्ठा कर रहा था। ऊपर से थनोस के स्नैप की वजह से भी यहाँ पे काफ़ी कुछ इफेक्ट हो गया था, इसलिए उसे उतनी एनर्जी मिल नहीं रही थी।
लेकिन जब
जब ये सब टाइम बीत गया है और उसके पास ये पर्याप्त एनर्जी आ गई जिससे वो वापस से जितना ज़्यादा ताकतवर बनना चाहता था उतना हो गया है, तब वो थॉर पे अटैक प्लान कर सकता है। लेकिन इसी बीच हो सकता है थॉर के साथ सिर्फ बेटा रे बिल ना दे, बल्कि यहाँ पे हरकुलिस भी दे सकता है और मैंगॉग को डिफीट करने की कोशिश कर सकता है। क्योंकि दोस्तों ये जो क्रिएचर है इसका अगर हम लोग साइज़ की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट थैनोस जितना बड़ा है, काफ़ी लंबा चौड़ा है। और यहाँ पे ये जब अटैक करेगा तो उतने ही गुस्से उतने ही हेट्रेड से करेगा जैसे कि वो थॉर पे Odin का ही गुस्सा निकाल रहा हो। आखिरकार यहाँ पे Odin ने ऐसे कई राज छुपाए हैं marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में जो थॉर को शायद अभी तक नहीं पता है और आगे जाके पता चलेंगे। Odin ने एक सरपेंट को भी कैद किया है अर्थ के अंदर, कॉमिक्स में वो सरपेंट भी आज़ाद होकर कभी भी आ सकता है और नए एसगार्ड पे हमला कर सकता है। तो देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे एक नहीं तीन चार ऐसे नए विलन्स हैं जो कि हम लोग के सामने आ सकते हैं और थॉर को परेशान करने की कोशिश कर सकते हैं, जिससे थॉर का अभी तक तो कोई लेना देना नहीं था, लेकिन हाँ उनके पापा Odin का बहुत था। इसलिए यहाँ पे देखना ये है कि थॉर इन सबको कैसे संभालता है।
बात करें दोस्तों थॉर के कुछ नए चीज़ों की, यहाँ पे थॉर का स्ट्रॉम ब्रेकर सुनने में आ रहा है कि अपग्रेड हो जाएगा, यानी कि वो अपने मन मुताबिक अपने हाथ पैर निकाल लेगा ग्रूट की तरह, और ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा उसे औसम बनाएगी।
तो यहाँ
हालांकि काफ़ी वियर्ड लगेगा कि थॉर स्टॉर्म ब्रेकर को पकड़ा है, उसके दो हाथ ऊपर और दो पैर नीचे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ आ रहा है क्योंकि स्टॉर्म ब्रेकर के अंदर टाइम टू टाइम फीलिंग बन रही है और उसका जो हैंडल है वो ग्रूट के पार्ट से बना है, और ग्रूट जब इतना इवॉल्व हो सकता है तो स्टॉर्म ब्रेकर का हैंडल क्यों नहीं, यानी कि इमोशंस के अलावा उसके पास और भी नई पावर्स आ जाएगी जिससे वो और भयंकर हथियार बनेगा। अब देखते हैं इसके आगे क्या होगा। लेकिन हम लोग एक छोटी सी चीज़ भूल रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि है थॉर की डॉटर, या फिर कह सकते हैं इटर्निटी का एक छोटा रूप जिसका नाम है लव, और अभी वो थॉर के साथ ही है। और यहाँ पे मैंगॉग उसे परेशान करने की कोशिश कर सकता है कि वो थॉर को सबक सिखा सके, लेकिन उस बेचारे को ये नहीं पता है कि इसके पास कितनी ज़्यादा पावर्स है।
ताकि।
यानी दोस्तों अभी तक हम लोग ने लव को देखा तो है थॉर के एंड मूवी में, लेकिन हम लोग को ये नहीं पता कि वो क्या कुछ कर सकती है। तो फिलहाल इसमें भी काफ़ी ज़्यादा लॉजिक और पॉइंट दिखाया जा रहा है कि उसके पावर्स को हम लोग कैसे एक्सप्लोर करेंगे और आगे जाके देखेंगे वो कितनी ज़्यादा ताकतवर है और किस तरह काम आ सकती है आगे जाके avengers 5 मूवी में। हालांकि thor 5 एक तरीके से सबसे इंपॉर्टेंट मूवी हो सकती है marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स के अगले फेज के लिए, लेकिन ये सब एक ही जगह पे रुक जाएगा अगर marvel को सही टाइम पे इनके डायरेक्टर्स नहीं मिले, क्योंकि दोस्तों अभी तक इनके डायरेक्टर्स की कोई कंफर्मेशन नहीं आई है और marvel स्टूडियोज़ बहुत सारे लोगों को फायर भी कर रहा है। तो फिलहाल marvel के लिए सबसे टफ डिसीजन थॉर को बनाना नहीं है, क्योंकि वो तो बन के आ ही जाएगी, बल्कि एक सही डायरेक्टर खोजना है जो कि इस मूवी को ठीक तरीके से डायरेक्ट करे और ऑडियंस को भी पसंद आए। क्योंकि थॉर 4 की बात करें तो सीजीआई की भी काफ़ी कंप्लेंट्स थी, वो भी सॉल्व होनी।